हेलो एवरीवन, Hamari Apni Pathshala के environment and ecology के सेक्शन में हम लोग जो लेके आए एक न्यूज़ से स्टार्ट करेंगे। आज एक न्यूज़ है जो बहुत ज़्यादा दिनों से चल रहा था लगातार न्यूज़पेपर में और टीवी में। ये न्यूज़ था कि dehing patkai नाम का एक wildlife sanctuary है, dehing patkai नाम का, जो अपग्रेड करने का डिसीजन असम गवर्नमेंट ने ले लिया। असम गवर्नमेंट ने कहा कि हम अब dehing patkai नाम के wildlife sanctuary को कन्वर्ट करेंगे National Park में। तो यहाँ से ये न्यूज इतने तक है, न्यूज और भी लोगों इसमें क्या मिलेगा कि असम गवर्नमेंट ने इसे डिसाइड किया है। क्यों डिसाइड किया? एक कंट्रोवर्सी के बाद। कंट्रोवर्सी किस बात को लेकर है कि national board of wildlife जो है, N B W L, national board of wildlife, उसने सर्टेन कंडीशन पर सी I L को, कोल इंडिया लिमिटेड को परमिशन दिया है कि आप वहां से माइनिंग का काम कर सकते हैं। ध्यान से समझना इस चीज़ को। यहाँ से हम लोग अपने न्यूज को खींच ले जाएंगे कि आपको इसमें क्वेश्चन कहाँ कहाँ से क्या क्या बनता है, या कह लो कि Current Affairs को पढ़ने का सही तरीका आपको हम बता रहे हैं कि आपको इस एक न्यूज से आपको कितने सारे कॉन्सेप्ट मिलेंगे। तो न्यूज बस इतना सा है कि dehing patkai wildlife sanctuary to be upgraded into national park. State government of Assam has decided to upgrade. Assam government ने डिसाइड कर लिया कि कंट्रोवर्सी के बाद कि national board of wildlife gave conditional clearance to coal mining project by Coal India Limited in Dehing Patkai Reserve. अब यहां से क्वेश्चन बनता है आपका कि क्वेश्चन क्या-क्या बनना शुरू होगा, ध्यान से समझते जाओ। यही क्वेश्चन को बनाने का तरीका, और इसी पर आपको एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चन मिलता है तो आपको लगता है कि क्वेश्चन कैसे आ गया यहाँ पर। क्वेश्चन अब इसको न्यूज को इतना सा पढ़ने के बाद आपको कहाँ कहाँ क्वेश्चन दिमाग में आना चाहिए। जैसे dehing patkai, पहला क्वेश्चन कहाँ है, तो ऑब्वियसली न्यूज में ही लिखा हुआ है कि असम गवर्नमेंट ने इसे डिसाइड किया तो ऑब्वियसली असम में ही होगा। तो असम में कहाँ पर यह होगा तो ये आपको पता होना चाहिए। डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया दोनों जिला के साथ ये मिलकर बनता है हमारा dehing patkai wildlife sanctuary. अगर wildlife sanctuary है तो किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंतर्गत ये काम कर रहा होगा, क्योंकि हमको यहाँ से आगे जब हम लोग इसको ले जाएंगे तो समझ में आपको आएगा कि जब कोई wildlife sanctuary बनता है तो वो सर्टेन एक स्पीसीज पर बात करता है, वो एक स्पीसीज के प्रोटेक्शन पर बात करता है। तो अगर ये wildlife sanctuary है तो गारंटेड ये किसी न किसी स्पीसीज पर स्पेशली फोकस्ड होगा। तो वो स्पीसीज कौन सा था, अगर आपको और इसको डिटेल में समझना हो तो dehing patkai, दिहांग नाम की वहां पर असम में रिवर है, दिहांग नाम की रिवर है, और जो पटकई है वो हिल का नाम है, वो पर्वत का नाम है। तो उस पर्वत से होकर दिहांग नाम की नदी बहती है। सो उस wildlife sanctuary को जो हम लोगों ने नाम दिया वो नाम दिया dehing patkai. तो ये अगर क्वेश्चंस की बात करें कि कैसे क्वेश्चन एराइज होता है Current Affairs एग्जामिनेशन में, पहला dehing patkai कहां पर है, असम में है।
दूसरा क्वेश्चन कि अपग्रेड हो रहा है किसमें, National Park में, तो कौन कर रहा है, यानी अगला क्वेश्चन हु, किसके पास पावर है कि वो Wildlife Sanctuary को National Park में अपग्रेड कर दे। तो अपग्रेड करने का पावर यहां पर देखो गौर से न्यूज को ही, state government of Assam has decided, यानी डिसाइड कौन कर रहा है, असम गवर्नमेंट, यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है वो National Park को National Park क्रिएट करे या Wildlife Sanctuary क्रिएट करे। यानी आपको क्वेश्चन यहां पे कैसे बन सकता है, क्वेश्चन बन सकता है कि who can create national park और Wildlife Sanctuary. एक नंबर स्टेटमेंट दिया हुआ है स्टेट गवर्नमेंट और दो नंबर स्टेटमेंट दिया हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट, और आपको ऑप्शन दे वन, बी दे दे टू, सी दे दे वन एंड टू और डी दे दे नन ऑफ these. अब बताओ कि आप इस न्यूज को पढ़कर यहां तक हमारा क्वेश्चन बनना शुरू हो गया कि अगर इस न्यूज को ही केवल हम पढ़े तो कहां से क्वेश्चन बन रहा है कि आपको पावर किसके पास है इसे कन्वर्ट करने का या बनाने का। तो बाबा आपके पास ऑप्शन रहेगा स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, दोनों में से कौन। ध्यान देना, अगर न्यूज को केवल पढ़ते हैं, केवल इस न्यूज को पढ़ के हम डिसाइड करें तो हम क्या मारेंगे, ऑब्वियसली ऑप्शन ए मारेंगे, बट ध्यान देना ये आपका गलत होगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि सर्टेन कंडीशन में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी पावर है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन बन रहा है और क्वेश्चन का जब आप जवाब खोजते चले जाओगे तो आपका एक कंप्लीट पैकेज आपके पास होगा जो आपको एग्जामिनेशन में मदद करेगा। तो यहां से क्वेश्चन बना मेरा हु, कौन करेगा, ये आपको हमने बताया, आगे इसको और हम लोग डिटेल में समझेंगे। फिर आया क्वेश्चन यहां से कि दिहांग को Wildlife Sanctuary से कन्वर्ट कर रहे हैं कहां पर, National Park में, यानी जरूर कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा National Park और Wildlife Sanctuary में। तो क्या डिफरेंसेज है ये पता करो, ये आपको यहां पर पता करना चाहिए कि Wildlife Sanctuary और National Park में अंतर आखिर है तो क्या है, क्यों बदला जा रहा है। क्योंकि कंट्रोवर्सी को देखो, कंट्रोवर्सी में क्या है, कंट्रोवर्सी में है कि सीआईएल को परमिशन दिया गया सर्टेन कंडीशन में कि आप वहां पे माइनिंग का काम कर सकते हैं। तो ये एक नॉर्मल सा समझो एक अंतर है कि Wildlife Sanctuary में सर्टेन अलाउंस मिलते हैं, मतलब Wildlife Sanctuary में कुछ आपको ह्यूमन एक्टिविटी करने का अलाउ किया गया है, जबकि National Park में बिल्कुल नहीं किया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट की सीआईएल है तो सेंट्रल गवर्नमेंट को dehing patkai में कोल माइनिंग का पावर मिला, असम गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट से नहीं पट रहा है तो वो चाहेगी कि हम इसको रोके, तो कैसे रोकोगे, कन्वर्ट कर दो National Park में। National Park में जैसे कन्वर्ट कर दोगे तो क्या होगा, आपका वहां पर रिस्ट्रिक्शंस बढ़ जाएगा, यानी डिफरेंसेज है National Park और Wildlife Sanctuary में, तो आपको ये डिफरेंस पता करना चाहिए। और जब National Park का नाम आया या Wildlife Sanctuary का नाम आया तो ऑब्वियसली क्वेश्चन यहाँ पर सीधा सीधी क्वेश्चन बनता है कि पहला National Park भारत का कौन था, वैसे ही पहला वर्ल्ड का कौन था। तो बहुत सारे क्वेश्चन एक ही न्यूज से बनने शुरू हो जाते हैं। तो न्यूज जब पढ़ो तो उसे एनालिसिस इस तरीके से करो, वहां पे क्वेश्चन क्रिएट करो और उन क्वेश्चंस का जवाब खोजो, जो हम इस पूरे क्लास में आज देखेंगे। इसके सभी जवाबों को खोजेंगे और इसके लिए आपको पूरा वीडियो, पूरा क्लास देखना बहुत जरूरी है। अगर हम एक बार बात करें यूपीएससी के सिविल सर्विसेज के पीटी के क्वेश्चंस को देख के कि अगर Environment Ecology पर हम बात कर रहे हैं तो अगर पीटी के नंबर ऑफ क्वेश्चंस को देखें तो कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं। ग्यारह में आपको बीस क्वेश्चन आया, बारह में सत्रह, तेरह में तीस, चौदह में चौंतीस, पंद्रह में सोलह, सोलह में इक्कीस, सत्रह में ग्यारह, अठारह में दस, उन्नीस में बाईस। बहुत सारे क्वेश्चन Environment and Ecology से यूपीएससी के प्री में भी पूछे जा रहे हैं। कारण बहुत ही सिंपल है, क्योंकि आप भी जान रहे हो कि इसमें सिविल सर्विसेज का भी एग्जाम होता है और साथ में फॉरेस्ट सर्विस का भी, ये दोनों एग्जामिनेशन का पीटी कंबाइन कर दिया गया, माने एक ही एग्जामिनेशन से आप सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन को भी क्लियर कर रहे हो और उसी एग्जाम से आप इंडियन फॉरेस्ट सर्विस को भी क्लियर कर रहे हो। क्योंकि फॉरेस्ट सर्विस इसमें इंक्लूडेड है पीटी के एग्जामिनेशन में, तो ऑब्वियसली क्वेश्चन तो Environment और Ecology से आएंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन अगर हम कहें कि पीटी के लिए अगर बात करो तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे और अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे। और अगर इसे थोरोली आप न्यूज से ही पढ़ते चले जाओ तो आपको बहुत सारा क्वेश्चन वहां पर बन जाएगा। जैसे अभी आपको dehing patkai में हमको कुछ नहीं करना है, हमको केवल जानना है कि दिहांग क्या है भाई, तो रिवर है, पटकई क्या है, तो हिल है। तो ये नॉलेज आपको चाहिए ताकि आप पीटी में बेहतर कर सको। तो हम पूरे क्लास को देखते हैं इसमें कि हम लोग आज जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे National Park क्या होता है, Wildlife Sanctuary क्या होता है, protected area क्या होता है, क्या डिफरेंसेज है, और साथ में पढ़ेंगे यूनेस्को के द्वारा जो man and biosphere programme है उसके तहत जो बनाया जा रहा है Biosphere Reserve, वो भी जानेंगे। जैसे कि डिफरेंस की बात करो तो आपको सिंपल सा क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन को एग्जामिनेशन में ऐसे पूछेगा आपको कि National Park जो है आपका, National Park जो है वो बताओ कि आईयूसीएन के किस कैटेगरी में है। आपको ऑप्शन एक दे देगा एक, दो दे देगा सेकंड, तीन दे देगा थर्ड और चार दे देगा फोर्थ। अब बताओ कि अब हम तो बोल रहे हैं कि इस न्यूज से हमको इसको क्या मतलब, लेकिन मतलब है क्योंकि आपके जब न्यूज में Wildlife Sanctuary का वर्ड आया, आपके न्यूज में National Park आया, तो ऑब्वियसली आपको यहां से यूनेस्को का man and biosphere programme, IUCN का कैटेगराइजेशन, ये सारा आपको जानना चाहिए। तो हम लोग आगे देखते हैं इस न्यूज का कंप्लीट एनालिसिस, पूरे वीडियो में हमारे साथ बने रहें, देखते रहें। नाइनटीन सेवेंटी में जब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन को प्रोटेक्ट करने की बात शुरू हुई तो नाइनटीन सेवेंटी टू में आपको Wildlife Protection Act मिलता है और एक्ट के तहत भारत सरकार या और राज्य की सरकारों ने ये फैसला किया कि हम बनाएंगे protected area, यानी पहला जो कॉन्सेप्ट है वो आपको मिलेगा protected एरिया ये क्या होता है? protected area का कॉन्सेप्ट है कि वे ऐसा एरिया जहां पर जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जो प्लांट हैं, एनिमल्स हैं, उनका यूटिलाइजेशन या उनका उपयोग जो किया जा रहा है मानवों के द्वारा वो लिमिट किया जाए, वो लिमिटेड मात्रा में रहे या वो पूरी तरह से प्रोहिबिटेड रहे। या तो आप वहाँ पे कुछ यूज कर सकते हो या पूरी तरह से वो बैन है वहाँ पर। तो वैसे इलाकों का कहा गया protected area. protected area में आपको चार तरह की चीज़ें मिलेंगी। एक मिलेंगे national park, national parks, दूसरा मिलेगा wildlife sanctuary, थर्ड जो मिलेगा वो मिलेगा कंजर्वेटिव रिजर्व्स और फोर्थ मिलेगा community reserves. चार तरह के आपको protected area भारत में मिलेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है, चलो समझते हैं एक एक करके सबको। National park, national park जैसे दिमाग में ये सब चीज़ आए, पढ़ने का जो तरीका है वो तरीका ये है कि आप क्वेश्चन एराइज करो, खुद से क्वेश्चन पूछो। National Park, पहला क्वेश्चन, कौन National Park को बनाएगा, यानी कि किसके पास पावर है जो National Park को बनाए। तो पहला क्वेश्चन आया कौन, मिलेगा आंसर आपको स्टेट गवर्नमेंट। जिस गवर्नमेंट, जिस स्टेट में भी उस National Park को बनाना है उसके स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये फैसला किया जाएगा कि वो हमारा रीजन National Park है या नहीं है। यानी कि आपको बनाने वाली एजेंसी कौन होगी, गवर्नमेंट ऑफ स्टेट। जैसे आपके न्यूज में भी था कि गवर्नमेंट ऑफ असम जो स्टेट गवर्नमेंट थी उन्होंने फैसला किया कि wildlife sanctuary को अब प्रमोट करेंगे हम लोग नेचुरल National Park में। तो क्वेश्चन का जवाब मिला आपको कि कौन क्रिएट करेगा, state government, but in certain conditions central government के पास भी पावर है कि वो National Park बना सकती है। यानी आपको अगर एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है कि who can create national park, एक नंबर स्टेटमेंट दिया रहेगा स्टेट गवर्नमेंट, दो नंबर को ऑप्शन स्टेटमेंट दिया रहेगा सेंट्रल गवर्नमेंट। आपको रहेगा ऑप्शन में कि केवल एक, केवल दो, दोनों या कोई नहीं। तो ध्यान देना वहां पर दोनों के पास पावर है, स्टेट गवर्नमेंट के पास भी पावर है और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी इन सर्टेन कंडीशन पावर है। तो क्रिएटेड बाय क्या होगा, स्टेट गवर्नमेंट और सम कंडीशन पर सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी इसके पास भी पावर है हमारा। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन का जवाब कि कौन क्रिएट करेगा। अब एक कैसे क्रिएट करेगा, तो wildlife protection act 1972 के अंतर्गत उसे ये पावर दिया जाता है कि 1972 एक्ट के तहत, यानी ये प्योर एक लेजिस्लेटिव फैसला है, ये आप किसी तरह का मतलब किसी के मन के माप नहीं है, ये प्योर आपके संवैधानिक रूप से ये पावर दिया गया है। अब क्वेश्चन उठता है कि क्यों करेंगे, तो क्यों का जवाब मिलता है कि to reserve plant and animal species, geomorphic site and habitats. यानी चार तरह के क्वेश्चन आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहे हैं अब कि या तो प्लांट को और एनिमल के स्पीसीज को, ध्यान देना यहाँ पर, ये आगे आपको मिलेगा फिर से कि प्लांट और एनिमल स्पीसीज को प्रोटेक्ट करने के लिए या जियोमॉर्फिक साइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए या आपको उसके हैबिटेट्स को, उसके घर को प्रोटेक्ट करने के लिए ये National Park को बनाया जाता है।
अब है कि किस जगह पे बनाया जाएगा, तो ऑब्वियसली वैसे जगह पे बनाया जाएगा जहां पर ये सारी चीजें अधिक से अधिक मात्रा में हो, जहां पर मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी हो। तो कह सकते हो कि जहां पर नेचुरल रूप से, कल्चरल रूप से, आपके पास इकोलॉजिकल रूप से आपके पास बहुत सारी चीजें हो, वैसे साइट्स को ही हम लोग National Park में कन्वर्ट करेंगे। तो ये एक नॉर्मल सा आपको दिमाग में पढ़ने का जो तरीका है वो ऐसे रहना चाहिए कि National Park जैसे दिमाग में आया तो पहला क्वेश्चन कौन करेगा, स्टेट गवर्नमेंट करेगी, कैसे करेगा, 1972 के एक्ट के तहत करेगा, क्यों करेंगे, तो प्रोटेक्ट करना है, किसको प्रोटेक्ट करना है, एनिमल को प्रोटेक्ट करना है, प्लांट के स्पीसीज को प्रोटेक्ट करना है, हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना है। तो इस तरह से फिर किस जगह पर करेंगे, तो वैसे जगह पे करेंगे जहां पर ये सारी चीजें मिले। ये मेरा फर्स्ट है। दूसरा अगर बात करें Wildlife Sanctuary पर, तो Wildlife Sanctuary की अगर बात करोगे तो इसका भी कॉन्सेप्ट यही रहेगा कि Wildlife Sanctuary की अगर बात करते हो, जो सेकेंड protected area हमारा है, तो कौन क्रिएट करेगा, तो स्टेट गवर्नमेंट ही क्रिएट करेगी। क्यों करेगी या कैसे करेगी, तो 1972 के Wildlife Protection Act के तहत करेगी। रीजन यहाँ पर भी यही रहेगा, बट बदलेगा कहाँ पर, ये ध्यान देना कि जब हम National Park पढ़ रहे हैं तो प्लांट एंड एनिमल स्पीसीज को प्रोटेक्ट करना है, उसके हैबिटेट्स को प्रोटेक्ट करना है। बट यहाँ पर ये प्रोटेक्शन जो होता है वो होता है स्पीसीज पर। ध्यान से समझो कि वहां पर हम उसके पूरे हैबिटेट को प्रोटेक्ट करते हैं। National Park और Wildlife Sanctuary में जो मेजर डिफरेंस है वो यही रहता है कि National Park में हम उसके पूरे हैबिटेट को, मतलब जैसे मान लो कि एक शेर है, तो शेर अगर मान लो क्वेश्चन ही पूछ दिया आपको कि प्रोजेक्ट टाइगर जो था 1972 में आपका स्टार्ट किया गया, तो प्रोजेक्ट टाइगर अगर हम बोल रहे हैं या टू प्रोटेक्ट टाइगर कर रहे हैं तो हम किसको बचा रहे हैं? आपको ऑप्शन नंबर वन दे दिया टाइगर को, दूसरा दे दिया लायन को, तीसरा मान लो दे देता है उसके आवास मतलब घर को या कहो उसके हैबिटेट को, और चौथा दे देता है आपको पूरे इकोलॉजिकल सिस्टम को। तो ध्यान देना आपको प्रोजेक्ट टाइगर अगर हम बोलते हैं तो हम पूरे इकोलॉजिकल जो सिस्टम, जो इकोसिस्टम है, हम उसे प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस रहेगा आपको National Park और Wildlife Sanctuary में कि Wildlife Sanctuary जो है वो हैबिटेट पर कॉन्सेंट्रेट करती है, जबकि Wildlife Sanctuary जो है वो स्पीसीज पर कॉन्सेंट्रेट करेगी। तो ये पहला आपको डिफरेंस रहेगा National Park और Wildlife Sanctuary में कि ये हैबिटेट पर फोकस है और ये स्पीसीज पर फोकस है। मतलब क्या हुआ कि अगर हम National Park बना रहे हैं तो हम पूरे हैबिटेट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें विभिन्न प्रकार के आपके एनिमल्स, प्लांट सभी रह सकते हैं। बट जब wildlife sanctuary की बात करेंगे तो हम किसी एक पार्टिकुलर स्पीसीज पर बात करेंगे। ये आपको पेड़ पौधे भी हो सकते हैं, कोई पक्षी भी हो सकता है, कोई जानवर भी हो सकता है। तो ये आपको एक अंतर रहेगा। तो फिर wildlife sanctuary की बात करेंगे कि अंतर कहाँ कहाँ पर है। तो अंतर याद रखो, ऐसे समझो अंतर को कि National Park में क्या-क्या बैन है, National Park में क्या-क्या बैन है। तो हम पढ़ेंगे पहले activity are strictly prohibited in national park, कि National Park में क्या-क्या कौन-कौन सी एक्टिविटी जो है वो जो एकदम पूरी तरह से प्रोहिबिटेड है। तो पहला है hunting, killing, capturing of animal, कि किसी जानवर का आप शिकार नहीं कर सकते, मार नहीं सकते हैं, पकड़ नहीं सकते हैं, तो ये पूरी तरह से बैन रहेगा। Deprivation of any wild life wild animal of its habitat, उसके हैबिटेट से हम उसे डिप्राइव नहीं कर सकते, मतलब उसे हटा नहीं सकते, वो जहां है वहीं रहेगा, इसे चेंज नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है use of weapon, obviously weapon के प्रयोग पर वहां पर वर्जित होगा, आप किसी प्रकार का हथियार यूज नहीं कर सकते हैं। Destruction and collection of plant, आप प्लांट को कलेक्ट जमा, मतलब मान लो कोई सूखी हुई लकड़ी है, गिर गई है, तो उसे आप जमा करके हटा नहीं सकते हैं, वो जैसे है वैसे ही पूरा हैबिटेट जिस प्रकार से है वो वैसा ही रहेगा। फिर आपका वहां पर ग्रेजिंग जो होगा वो वाइल्ड लाइफ जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उस National Park में, वो वहाँ पर, जैसे मान लो कि वहाँ पर हिरन है, वहाँ पे मान लो कि कोई ऐसा कोई है जिसे घास खाना है, जिसे कोई पत्ता खाना है, मान लो हाथी है उसे पत्ते खाने, तो वो केवल उसे खा सकते हैं, उस घास को खा सकते हैं, पत्तों को तोड़ सकते हैं, खा सकते हैं। बट उसके अलावा मतलब उस National Park के बाहर के किसी भी जीव जंतु मनुष्य को ये अधिकार नहीं है कि वहां पर जाकर वो ग्रेजिंग कर सके। ये है। और उसके बाद लास्ट है अल्टरेशन ऑफ बाउंड्री, आप उसके बाउंड्री को चेंज नहीं कर सकते हैं। ये सारी चीजें National Park में पूरी तरह से बैन है। बट अगर हम बात करें wildlife sanctuary की, तो सेंचुरी में जो लोकल लोग हैं वहां पर, जो लोकल लोग हैं उन्हें वहां पर लकड़ियां, टूटे हुए लकड़ियां, पेड़ पत्ते, ये सब चुनने का अधिकार होता है। तो यहाँ पर some human activity are allowed, ये मेजर डिफरेंस आपका सेकंड होगा कि wildlife sanctuary में कुछ ह्यूमन एक्टिविटी को अलाउ किया, कुछ मतलब यह हुआ यही वाला कि यहाँ पे जो मान लो कि जिस wildlife sanctuary के आस पड़ोस में जो लोग रह रहे हैं, अगर वो वहाँ पर सूखी पत्तियों को, पेड़ पौधे गिर गए, पेड़ पौधे जो सूख गए, उसे उन्हें वहाँ से हटाने का, ले जाने का, यूज करने का अधिकार मिलेगा। बट National Park में चूंकि आप हैबिटेट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो जो जैसे मान लो कोई आंधी आई, पेड़ गिर गया, पेड़ गिर के सूख गया, वो वैसे ही वहां पर रहेगा, उसे आप नहीं हटा सकते। बाहर के किसी व्यक्ति को हटाने की परमिशन नहीं है। जो वहाँ के जीव जंतु है वो उस पेड़ को खा जाए, वो उसे जो करना है करे, उनको अलाउ है, बट उसके अलावा किसी को अलाउ नहीं है। बट wildlife sanctuary में कुछ एक्टिविटियाँ अलाउ है। तो ये आपका डिफरेंसेज है National Park और wildlife sanctuary में।
अगर हिस्ट्री की बात करें, जो डेटाबेस पर क्वेश्चन आपको मिलेंगे एग्जामिनेशन में, जो पढ़ाया जा रहा है ये प्योर एग्जामिनेशन बेस्ड है कि आपको एग्जाम में क्या-क्या टॉपिक मिलेगा। एक तो आपको यहीं पर अंतर मिल सकता है कि आपको conceptual अगर क्वेश्चन पूछ दिया यूपीएससी तो उसमें एक कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन रहेगा कि वाइल्ड लाइफ और National Park में डिफरेंसेज बताओ, या स्टेटमेंट, चार स्टेटमेंट दे देगा, बोलेगा बताओ कौन कौन सा डिफरेंसेस सही है। तो आपको ये कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठा के रखना चाहिए। अगर बेस डाटा बेस्ड क्वेश्चन आया, डाटा पर क्वेश्चन आता है तो क्या होगा। 1972 में जब wildlife protection act आया उस समय क्या था हमारा स्थिति, उस समय हमारे पास 5 National Park थे और 60 wildlife sanctuary थी। टोटल अगर हम बात करें protected area की, तो protected area की संख्या जो थी वो थी सिक्स सिक्सटी, 669 और हम जो एरिया कवर कर रहे थे उस समय वो कर रहे थे 4.92% एरिया पूरे अपने देश के एरिया का, यानी पूरे देश के एरिया का 4.92% जो एरिया था वो हमारा protected area था। ध्यान देना, protected area मीन्स क्या हो गया, फिर से बोल रहे हैं, national park, wildlife sanctuary, conservation, आपका community reserve और कंजर्वेटिव रिजर्व, ये सभी मिलाकर जो protected area था, तो वो protected area में आया था 669, जिसमें National Park 5 थे और wildlife sanctuary हमारे 60 थे। आज के डेट में अगर हम बात करें, लास्ट जो हमारा डेटा लिए गया है हमारा वेबसाइट से, सरकारी जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है उसके हिसाब से अगर बात करें तो आज के डेट में National Park जो है वो टोटल 104 है, Wildlife Sanctuary 551 है, आपका कंजर्वेटिव रिजर्व 127 है और community reserve 88 है। यानी हम प्रोग्रेस किए 1972 से लेके आज तक अगर हम बात करें तो हम लोग पहले स्टार्ट किए थे 5 National Park से, जो आज बढ़ के हो गया 104। ये डेटा आपको याद रखना चाहिए क्योंकि ये पूछा जाता है, ये इसे पूछने को आपको देगा, आपको स्टेटमेंट में दे देगा इस चीज़ को। तो स्टार्ट किए थे हम लोग 5 से, आज हम लोग पहुंच गए हैं 104 पर। Wildlife sanctuary पहले 60 था जो आज हो गया 551। कंजर्वेटिव रिजर्व स्टार्टिंग 1972 में 0 था, community reserve भी 0 था, तो जो बढ़ के हमारा आज 127 और 88 हो गया। उसके बाद आपको ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से और मिलाओ तो National Park जो इंडिया में है वो iucn के कैटेगरी नंबर 2 में आता है, यानी iucn के category 1 protected area, category 2 protected area, category 3 protected area भी है। तो iucn के कैटेगरी 2 में protected area में आता है। जब हम लोग iucn को पढ़ेंगे पूरी तरह से तो बताया जाएगा आपको कि कैटेगरी 1 कैटेगरी 2 क्या है, कैसे डिफाइन किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि national park in India is in category 2 of iucn definition. उसके बाद अगर बात करें इंडिया का पहला National Park कौन सा था, अगर इस क्वेश्चन का जब जवाब आपसे मांग लिया जाए कि इंडिया का पहला National Park कौन सा था, तो याद रखना आपको National Park जो था वो 1936 में बना था, हैली, हैली National Park बनाया गया था 1936 में, जो पहला इंडिया का National Park था। और जब 1972 के बाद इसे हम लोग Wildlife protection act को ले आए तो इसका नाम कन्वर्ट होके हो गया जिम कॉर्बेट National Park, जो उत्तराखंड में है। तो हैली National Park और जिम कॉर्बेट National Park एक ही National Park है, केवल उसका नाम चेंज किया है, जो हमारे देश का पहला National Park था। अगर इसी तरह से अगर इंडिया का फर्स्ट National Park हम बोल रहे हैं तो वर्ल्ड का अगर हम बात करें सबसे पुराना National Park हमारा कौन सा होगा, that is called Yellowstone National Park. Yellowstone National Park जो यूएसए में है, ये वर्ल्ड का ओल्डेस्ट इन वर्ल्ड है। और नॉर्थ ईस्ट ग्रीनलैंड जो है, नॉर्थ ईस्ट ग्रीनलैंड वर्ल्ड का सबसे बड़ा longest national park in the world जो आपके ब्रिटेन यूएस में है। तो ये हमारा था National Park और ये Wildlife Sanctuary. अगर बात करें कंजर्वेटिव और community reserve का, तो कंजर्वेटिव और community reserve क्या होता है कि एक, एक कंजर्वेटिव हुआ मीन्स क्या हुआ, ध्यान देना, दोनों में अंतर बहुत सिंपल सा अंतर है, समझ लो खाली एक लाइन में, इससे देखिए इससे क्वेश्चन आएगा भी नहीं। कंजर्वेटिव और कम्युनिटी में डिफरेंस क्या है कि जैसे कॉन्सेप्ट तो वही है फिर से कि आपका क्रिएट किया जाएगा स्टेट गवर्नमेंट के साथ, Wildlife protection act 1972 के अंतर्गत आएगा, प्रोटेक्ट करना है फिर से हमें वहाँ के इकोलॉजिकल सिस्टम को, इकोसिस्टम को, वो सब सब चीज़ें वही रहेगी। डिफरेंसेस कहाँ पर है, वैसा ज़मीन जो पूरी तरह से स्टेट गवर्नमेंट के अधीन हो, वैसा ज़मीन जो पूरी तरह से स्टेट गवर्नमेंट के अधीन हो और उसमें उस ज़मीन मतलब वो कौन सा ज़मीन जहाँ पर हमें नेचुरल सिग्निफिकेंस मिले, तो वैसा ज़मीन अगर मिलता है जो नेचुरल सिग्निफिकेंस जिसमें है, जिसमें इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, तो वैसा ज़मीन अगर पूरी तरह से गवर्नमेंट का हो तो उसे कहा जाता है कंजर्वेटिव रिजर्व। लेकिन अगर मान लो उस एरिया में कुछ ज़मीन कुछ प्राइवेट लोगों के भी हो, कुछ विलेजर्स के हो, तो वैसे को कहा जाता है community reserve. मतलब कंजर्वेटिव में पूरी तरह से गवर्नमेंट के द्वारा ऑक्यूपाइड रहेगा, गवर्नमेंट का ही पूरा रहेगा, जमीन रहेगा, उस लैंड पर किसी और का कोई अधिकार नहीं होगा, देन कॉल्ड कंजर्वेटिव। और अगर उस protected area के अंदर किसी व्यक्ति का जमीन मिल जाता है, क्योंकि वो व्यक्ति को तो आप वहां से डिस्प्लेस नहीं कर सकते हो, तो वो व्यक्ति भी वहां पर रहेगा और उस protected area के अंदर ही रहेगा और वो उस एरिया को प्रोटेक्ट करने में मदद करेगा, that is called community reserve. यानी कंजर्वेटिव और कम्युनिटी में यही डिफरेंस रहेगा कि कंजर्वेटिव में पूरी तरह से गवर्नमेंट के अधीन रहेगा, कम्युनिटी में प्राइवेट लैंड भी होल्ड हो सकता है। नेक्स्ट आते हैं छोटा सा इंट्रो, इसका आपको दे देते हैं इंट्रो, Biosphere Reserves. अभी हमने ये पढ़ा protected area, ये कॉन्सेप्ट है हमारे देश का, ये इंडिया का फुल्ली कॉन्सेप्ट है। अब हम बात करते हैं इंटरनेशनली इस चीज को कि जब बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने की बात आई तो यूनेस्को के द्वारा भी एफर्ट किया गया, जो 1971 में यूनेस्को के द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर नाम का प्रोग्राम चलाया गया। मैन एंड बायोस्फीयर, मैब इसको कहा जाता है शॉर्ट में। तो मैन एंड बायोस्फीयर नाम का एक प्रोग्राम चलाया गया यूनेस्को के द्वारा 1971 में, और Biosphere को बनाने का जो कॉन्सेप्ट है वो वही एमएबी प्रोग्राम के अधीन आता है। तो इसे कौन करेगा क्रिएट? तो कंट्रियों के द्वारा, चूंकि अब इंटरनेशनली हम बात कर रहे हैं तो कंट्रियों के द्वारा इसे डिक्लेयर किया जाएगा। जैसे यहाँ पे था आपका स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, वैसे ही है कि यहाँ पर कैसे करेगा तो wildlife protection act 1972 के अंतर्गत। तो यहाँ क्या मिलेगा, अंडर यूनेस्को एमएबी प्रोग्राम, जो यूनेस्को का माँ man and biosphere programme है उसके अंतर्गत इसे बनाया जाएगा। क्यों बनाया जाएगा? To promote sustainable development based on local community effort and science. ध्यान देना, ये मजेदार चीज है। अंतर की बात करें, National Park क्या प्रोटेक्ट कर रहा था? हैबिटेट को। Wildlife sanctuary क्या प्रोटेक्ट कर रहा था? स्पीसीज को। बायोस्फीयर क्या प्रोटेक्ट कर रहा है? पूरे इकोसिस्टम को, पूरे इकोसिस्टम को। कि किसको कर रहे हैं हम? प्रमोट कर रहे हैं sustainable development based on local community effort and science की मदद से, लोकल लोगों की मदद से और साइंस की मदद से हम पूरे इकोसिस्टम को, यानी इसका जो फोकस एरिया होगा वो होगा हमारा कंप्लीट इकोसिस्टम। यानी कि अंतर की बात करो तो एक हैबिटेट को करता है प्रोटेक्ट, दूसरा स्पीसीज को करता है, तीसरा करता है इकोसिस्टम को। उसके बाद कारण तो बता ही दिया गया आपको, man and biosphere programme के अंतर्गत ये काम किया गया। आज के डेट में भारत में टोटल 18 नोटिफाइड Biosphere Reserve मौजूद हैं। 18, आपको संख्या देखो गौर से। अब अगर आज की डेट में बात करो, 104 National Park, 551, 551 wildlife sanctuary, biosphere reserve मात्र 18, कम है। क्यों कम होंगे समझो, ये हैबिटेट को कर रहा है, एक हैबिटेट को कर रहा है, उसके घर को। तो ऑब्वियसली जब घर को प्रोटेक्ट करेंगे जहां पर सारी चीजें बैन रहेगी तो वैसे जगह आपको कम मिलेंगे, इसलिए National Park की संख्या कम है। Wildlife sanctuary क्या कर रहे हैं हम, स्पीसीज पे कर रहे हैं, जहां पर हम कुछ ह्यूमन एक्टिविटी को अलाउ भी कर रहे हैं, यानी ऑब्वियसली ये थोड़ा सा लिबरल है तो इसकी संख्या ज्यादा है। Biosphere Reserve क्या है, पूरे इकोसिस्टम को हम कंजर्व करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसकी ये बड़ा कॉन्सेप्ट है। तो ऑब्वियसली इसके लिए जो संख्या होगी वो सबसे कम रहेगी, 18 नोटिफाइड। आगे हम तुरंत देख रहे हैं कि क्यों ये, मतलब ये इसका, इसका कंडीशन इन दोनों से अलग कैसे हो जाता है। तो 18 हमारे पास नोटिफाइड Biosphere Reserve है। पहला हमारा Biosphere Reserve कौन सा होगा, नीलगिरी बायोस्फीयर, बायोस्फीयर होगा, जो हमारा पहला था, भारत का पहला था, जो 1986 में डिक्लेयर किया गया। अगर Biosphere Reserve का कॉन्सेप्ट बात करें तो बायोस्फीयर में तीन तरह के जोन होते हैं।
ध्यान देना, यहाँ पर तीन तरह के जोन होते हैं, इसे कहेंगे जोन वन, इसे कहेंगे जोन टू, इसे कहेंगे हम जोन थ्री। तीन तरह के जोन होते हैं Biosphere Reserve में। जोन वन को कहा जाता है core zone, this is called zone one, core zone, जो सबसे अंदर रहेगा। कोर जोन में जो Biosphere Reserve का कॉन्सेप्ट है वो समझो अधिक से कि कोर जोन में ये पूरी तरह से अनडिस्टर्ब रहेगा, इसमें किसी प्रकार की कोई डिस्टर्बेंस नहीं, मीन्स इसमें कोई नहीं आ सकता है, इसे आप किसी भी तरीके से डिस्टर्ब नहीं करोगे। लीगली protected area, ध्यान देना, ये लीगली protected area, इसमें कहीं से भी कोई कोताही आप नहीं बरत सकते हो। ये लीगली मतलब कॉन्स्टिट्यूशनली इसे protected area घोषित किया गया है जो अनडिस्टर्ब रहेगा, ये नेचुरल रहेगा और नो ह्यूमन एक्टिविटी, इस एरिया के अंदर किसी प्रकार के ह्यूमन का कोई एक्टिविटी नहीं होगा। ये आपका कोर जोन कहलाया। इसके जस्ट ऊपर जो लेयर है ये वाला, ये कहलाता है आपका zone two, that is called buffer zone, that is called buffer zone. Buffer zone जब पहुंचेंगे, यानी कोर जोन के बाहर का जो इलाका हुआ that is called buffer zone, उसमें आपका environmental research, educational activity, eco tourism, safari जो चलती है आपको टूरिज्म को, सिंपल टूरिज्म नहीं इको टूरिज्म, मतलब क्या हुआ वहां पर सर्टेन कंडीशन के साथ टूरिज्म को भी अलाउ किया जा रहा है। कहाँ अलाउ किया जा रहा है? बफर जोन में। तो बफर जोन में आप इन्वायरमेंटल रिसर्च, एजुकेशनल एक्टिविटी और इको टूरिज्म को भी कर सकते हैं, बट कोर जोन में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। और उसके बाहर जो इलाका हुआ that is called zone three, इसे कहा जाता है ट्रांजिशन जोन। ट्रांजिशन जोन जिसमें जो लोकल विलेजर्स हैं उनके द्वारा ग्रेजिंग, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, सेटलमेंट, जो सेटलमेंट मतलब मान लो कि वहाँ से कि जैसे मान लो कि इस इलाकों को कोर जोन घोषित किया गया और वहाँ पर कुछ लोगों का प्राइवेट ज़मीन था, तो उन्हें जो सेटल किया जाएगा, उन्हें जो बंदोबस्त किया जाएगा, वो आप ट्रांजिशन जोन में उसे आप ज़मीन देकर बसा सकते हैं। और उन लोगों को इस जोन में, जोन नंबर तीन ट्रांजिशन जोन में एग्रीकल्चर करने का, ग्रेजिंग करने का, थोड़ा सा एक्टिविटी करने का छूट मिलता है बायो रिसोर्सेज को। यानी कि ये एक टिपिकल कंडीशन हो जाता है Biosphere Reserve का कि इसमें आपको तीन जोन बनाने हैं, कोर जोन होगा, बफर जोन होगा, ट्रांजिशन जोन होगा, और उतने एक्टिविटियों को आपको उस हिसाब से जो इनके नियम्स हैं उसके हिसाब से इसको फॉलो कराना है। सो Biosphere Reserve को डिक्लेयर करना आप समझ सकते हो इतने कंडीशंस को देखते हुए कि National Park और Wildlife Sanctuary से ज़्यादा टफ है। सो Wildlife Sanctuary की संख्या और National Park की संख्या ऑब्वियसली इनसे ज़्यादा रहेगी और बायोस्फीयर की संख्या, रिजर्व की संख्या कम रहेगी। सो आपको मिल रहा है, इसकी संख्या एक सौ चार है, इसका पाँच सौ इक्यावन है, जबकि Biosphere Reserve मात्र अभी हमारे पास अट्ठारह है। तो ये सारी एक्टिविटी इसलिए की गई कि हम लोग यदि अपने जो इकोसिस्टम है उसे प्रोटेक्ट कर सके। तो ये आपको जैसे मान लो आप क्वेश्चन पूछता है यूपीएससी कि मान लो कि क्वेश्चन दे दिया कि protected area के डिफिनेशन में, protected area के डिफिनेशन में बताओ कौन नहीं है। आपको चार ऑप्शन दे देगा। ऑप्शन दे दिया एक कि National Park, ऑप्शन बी दे दिया wildlife sanctuary, option T दे दिया बायो रिजर्व और ऑप्शन डी दे दिया community reserve. और आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि protected area के डिफिनेशन में चारों में से कौन नहीं है, बायो पीए जो है वो नहीं हो। तो आपको दिमाग में बिठा लेना है कि हमारा protected area में, क्योंकि इंडिया के डिफिनेशन में बायो, क्योंकि आपको समझो यहाँ से कि Biosphere Reserve को बनाने का जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ से आ रहा है, यूनेस्को के man and biosphere programme से। तो ये तो इंडिया का अपना कोई कॉन्सेप्ट है नहीं, ये इंटरनेशनली कॉन्सेप्ट है। ऐसे भी दूसरा तरीका आप समझो कि अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साइट पे जाते हो तो आपको उसमें protected area कितना हमारे देश में आज की डेट में है वो आप उसमें आपको Biosphere Reserve भी नहीं मिलेगा। तो दोनों तरीके से समझो, अगर हम केवल डेटा पर बात करें तो भी हमें Biosphere Reserve protected area में नहीं आएगा, और इधर से बात करें कि अगर हम कॉन्सेप्ट को लेकर चल रहे हैं तो वहां से भी नहीं मिलेगा, डेटा से भी नहीं मिलेगा। सो आपको अगर क्वेश्चन कभी आ जाता है ये वाला, तो आपको याद रखना है कि biosphere reserve is not a protected area. तो ये हमारा environment and ecology का क्लास था। उम्मीद है आपको अच्छी लगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। Thank you.